बच्चों, आपने रचनात्मक लेखन के अंतर्गत कहानी लेखन, यात्रा वृत्तांत, नाटक, एकांकी, विभिन्न प्रकार की जो विधाएँ हैं, इन पर आपने जानकारी प्राप्त कर ली है। आज हम लोग चर्चा करेंगे निबंध लेखन पर। निबंध क्या है और निबंध लेखन की प्रक्रिया क्या है। वास्तव में रचनात्मक लेखन का वह रूप जिसमें किसी भी विषय को आधार बनाकर मनोभावों एवं कल्पनाओं को सहज अभिव्यक्ति दी जाती है, वो निबंध कहलाता है। निबंध जो है, यह भी रचनात्मक लेखन का ही रूप है। आत्माभिव्यक्ति निबंध लेखन का सर्वोच्च लक्ष्य माना जाता है। इसमें भावों, कथाओं एवं उद्धरणों के सामासिक रूप के दर्शन होते हैं। पहली चीज़ मैंने आपको बताया कि भाव, दूसरी बात है कथा और तीसरी चीज़ है उद्धरण। इसका जो सामासिक रूप है वो आपको इसमें दिखाई देगा। इसकी कोई सीमा रेखा निर्धारित नहीं की जा सकती, इसीलिए निबंध का आयाम बहुत व्यापक है। निबंध रचना उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें लेखक किसी विषय पर स्वच्छंदता पूर्वक निजीपन के साथ सीमित आकार में व्यक्तिगत भावों, विचारों एवं अनुभवों को एक विशेष सौष्ठव, सजीवता तथा अपेक्षित संगत के साथ व्यक्त करता है। निबंध का विवेचन करते हुए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निबंध के महत्व को प्रतिपादित करते हुए लिखा है कि गद्यम कवि नाम निक्षम वदंती। तो यदि गद्य कवियों या लेखकों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। भाषा की पूर्ण शक्ति का विकास निबंधों में ही सबसे अधिक संभव होता है। अर्थात गद्य का पूर्ण विकास निबंधों में ही संभव होता है तथा निबंध में ही गद्य का पूर्ण विकसित और शक्तिशाली रूप उभर कर आता है। इस प्रकार भाषा की दृष्टि से निबंध साहित्य का सर्वाधिक उन्नत व परिपक्व रूप है। अब निबंधों की विशेषताएं क्या होती हैं, निबंधों के लक्षण क्या होते हैं, प्रवृत्तियाँ क्या होती हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले होता है व्यक्तित्व का प्रकाशन। इसमें निबंधकार अपने सहज स्वाभाविक रूप से पाठक के सामने उपस्थित होता है। इस तरह पाठकों में उसकी जो आत्मीयता है स्थापित हो जाती है और अपने व्यक्तित्व का समूचा प्रकाशन लेखक जो है निबंध में करता है। साहित्यकार, समालोचक और जो काव्य शास्त्र के ज्ञाता हैं उनका मानना है कि निबंध में संक्षिप्तता का गुण होना चाहिए। वास्तव में संक्षिप्तता का गुण क्यों होना चाहिए? क्योंकि जितना ही वो संक्षिप्त होगा उतना ही वो प्रभावी होगा। तो प्रभाव जो है अच्छा पड़े पाठक पर, तो प्रभावकारिता को सुनिश्चित करने के लिए निबंध का संक्षिप्त, संगठित एवं सघन होना परमावश्यक है। विखराव और अनावश्यक विस्तार से निबंध की प्रभावकारिता जो है समाप्त हो जाती है। अगर आपने निबंध को अनावश्यक फैला दिया, अनर्गल बातें आ गईं, तो निबंध की जो है गरिमा समाप्त हो जाती है। और तीसरा बिंदु है एक सूत्रता। निबंध में क्रम या व्यवस्था की आवश्यकता रहती है। भावों तथा विचारों को व्यवस्थित रूप से एक सूत्र में पिरोकर निबंध में रखा जाना आवश्यक होता है। जो आपके विचार हैं, जो भाव हैं, उनको एक सूत्र में पिरो करके और आप लिपिबद्ध करें। चौथा है संपूर्णता का प्रभाव। निबंध पढ़ने से पाठक को आनंद की अनुभूति हो तथा वह प्रभावित हुए बिना न रह सके। निबंध प्रारंभ से अंत तक जो है पाठक को अपने से बांध रखे। भाव यह है कि उस निबंध का जो प्रभाव है संपूर्ण रूप से वह पाठक के मन पर पड़ना चाहिए। अब निबंध कितने प्रकार के होते हैं? आपने देखा होगा कि निबंधों की विविधता को ध्यान में रखते हुए विद्वानों ने चार प्रकार के निबंधों को रखा है। पहला है वर्णनात्मक या उसे कथात्मक निबंध भी कहते हैं, और दूसरा है विवरणात्मक निबंध, तीसरा है विचारात्मक निबंध, इसे विवेचनात्मक निबंध भी कहा जाता है, और चौथा है भावात्मक निबंध। जो वर्णनात्मक निबंध है, इस वर्ग के निबंधों में प्रकृति के उपकरणों, जैसे प्राकृतिक दृश्य है, भौतिक पदार्थ हैं, इनको स्थिर रूप में देखकर वर्णन किया जाता है। इस प्रकार के निबंध में वर्ण विषय की लंबी चौड़ी विवेचना रहती है। ये निबंध प्रायः व्यास शैली में लिखे जाते हैं। और दूसरा है विवरणात्मक निबंध। इस वर्ग के निबंधों में वस्तु को स्थिर रूप में न देखकर उसके गतिशील रूप को देखा जाता है। जैसे आपने पहले भाग में देखा कि स्थिर विषय, वस्तु, स्थिर रूप, लेकिन इस वर्ग में निबंधों में वस्तु को स्थिर रूप में न देखकर उसके गतिशील रूप को देखा जाता है। जैसे पर्वतारोहण, लोग पर्वतों पर चढ़ते हैं, वहाँ का चित्रांकन किया गया। दुर्गम प्रदेश की यात्रा जो अगम्य है, कठिन है और जो साहसपूर्ण कार्य हैं, इन सब का वर्णन विवरणात्मक निबंध में किए जाते हैं। इन्हें कलात्मक निबंध भी कहा जाता है। इन निबंधों में भी व्यास शैली का ही प्रयोग करते हैं। अब तीसरा है बच्चों, विचारात्मक या विवेचनात्मक निबंध। इन निबंधों के वर्ण विषय बौद्धिक विवेचन की अपेक्षा रखते हैं। ये बौद्धिक होता है, जिसमें विवेचना रहती है, जिसमें चिंतन प्रधान निबंध होते हैं वास्तव में। इसमें इन निबंधों में जो है दर्शन, आध्यात्म, मनोविज्ञान आदि गंभीर विषयों पर निबंध जो है लिखा जाता है। क्या क्या? दर्शन, आध्यात्म और मनोविज्ञान जैसे गंभीर विषयों पर यह जो विवेचनात्मक निबंध है, विचारात्मक निबंध है, आप इनको चिंतन प्रधान निबंध भी कह सकते हैं, जिसमें रचनाकार बड़ी चिंतन के बाद निबंध लिखता है। विचारात्मक निबंध के अंतर्गत आलोचनात्मक, गवेषणात्मक और विवेचनात्मक निबंध भी आते हैं। इसमें व्यास शैली के साथ साथ समास शैली का प्रयोग किया जाता है। अब बच्चों, चौथा है भावात्मक निबंध। निबंध की विशिष्टता, वैयक्तिकता भावात्मक निबंध में ही व्यक्त होती है। भावात्मक निबंध में वैयक्तिक अनुभवों, लेखक जो है अपने व्यक्तिगत अनुभवों को, प्रतिक्रियाओं को एवं संवेदनाओं को सहज रूप में जो है चित्रित करता है, सहज वर्णन करता है।
अब निबंध की शैली क्या होगी, निबंध की भाषा क्या होगी? वास्तव में रचना विधान, पद विन्यास और भाषा सौष्ठव आदि को शैली कहा जाता है। शैली के अंतर्गत एक तो आएगा रचना विधान, दूसरा है पद विन्यास और तीसरा है भाषा सौष्ठव। इसे ही हम शैली कहते हैं। निबंध की लोकप्रियता, रोचकता तथा पाठक की ग्राह्यता उसकी भाषा शैली पर आधारित रहती है। तो निबंध में तीन प्रकार की शैलियों का प्रयोग किया गया है अभी तक। नंबर एक है व्यास शैली। ये जो व्यास शैली है, इसमें छोटे छोटे सरल वाक्यों का प्रयोग रहता है। और दूसरी है समास शैली। समास इसमें वाक्य सामान्य से अपेक्षाकृत बड़े होते हैं तथा भाषा सामासिक एवं अधिक परिनिष्ठित होती है। इसमें तत्सम शब्दावली का भी प्रयोग किया जाता है। और तीसरी है भावात्मक शैली। भावात्मक निबंध में बुद्धि तत्व की अपेक्षा राग तत्व की प्रधानता रहती है। इनमें रागात्मकता अधिक होने से कवित्वपूर्ण उद्गार तथा शैली का सौंदर्य उभर कर सामने आता है। ये जो भावात्मक शैली है, यह भी तीन तरह की होती है। जैसे पहली है धारा शैली। इसमें भावों की धारा प्रवाहमय रहकर प्रायः एक गति से चलती है। इस शैली में भावों का प्रकाशन नपी तुली उपयुक्त शब्दावली में होता है। दूसरी है तरंग एवं विक्षेप शैली। इसमें भाव लहराते हुए से प्रतीत होते हैं, तरंग की भांति उठते हैं और गिरते हुए प्रतीत होते हैं। इस शैली के अंतर्गत प्रवाह एक सा नहीं रहता। इसके अंतर्गत लेखक कहीं मौज मस्ती में आकर लिखता है और दूसरे ही क्षण वह उत्तेजित हो जाता है। तीसरी है प्रलाप शैली। प्रलाप शैली में भावावेश की चरम स्थिति दिखाई देती है। इस शैली के निबंधों में भावों की सघन तीव्रता दृष्टिगोचर होती है। इनके अतिरिक्त वास्तव में वर्तमान समय में हास्य और व्यंग्य शैली भी दिखाई दे रही है। आज अगर आप निबंध पढ़िए तो अनेक व्यंग्यात्मक निबंध, हास्य प्रधान निबंध आपको पढ़ने को मिलेंगे। अब ये जो हास्य और व्यंग्य शैली है वह वर्तमान में काफ़ी प्रचलित है, खूब व्यंग लिखे जा रहे हैं। ये सर्वथा भिन्न कोट के निबंध होते हैं। इनके लिखने के लिए एक विशिष्ट कोट की प्रतिभा अपेक्षित होती है। अब आइए देखते हैं हिंदी निबंध का विकास।
वास्तव में हिंदी साहित्य की महत्वपूर्ण विधा है निबंध। विकास की दृष्टि से इसे हम चार भागों में बांट सकते हैं। जैसा आप जानते हैं कि जो गद्य का विकास है, यह भारतेंदु युग से हुआ। भारत भारतेंदु हरिश्चंद्र, जिनके नाम से यह युग चल रहा है, जिन्होंने गद्य के विकास में अपना अभूतपूर्व योगदान दिया। तो पहला है भारतेंदु युग, दूसरा है द्विवेदी युग, जो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से चल रहा है। तीसरा है शुक्ल युग, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के नाम से है। और चौथा है आधुनिक युग, जिसमें अनेकानेक लेखक, रचनाकार हमारे सामने आते जा रहे हैं और बहुत उच्च कोटि का साहित्य ये जो है पाठकों को दे रहे हैं। निबंध साहित्य का प्रारंभ भारतेंदु काल से ही हुआ, जब पत्र पत्रिकाओं में छोटे छोटे रूप में निबंध लिखे जाते थे, क्योंकि निबंध का श्री गणेश था वो। निबंधों में उस समय समाज सुधार और देशभक्ति का भाव प्रमुख था, क्योंकि उस समय आज़ादी की लड़ाई अपने चरम पर थी और उस समय जो समाज में फैली हुई विद्रूपताएं थीं, जो सामाजिक विसंगतियां थीं, उनको दूर करने का भी प्रयास किया गया। तो इसके जो प्रमुख निबंधकार हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, जैसा मैंने अभी आपसे चर्चा की, और भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हरिश्चंद्र चंद्रिका और कवि रत्न सुधा पत्रिकाओं के माध्यम से बोलचाल की भाषा के रूप में निबंधों को सामने रखा। इस युग के अन्य निबंधकारों में बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र, अंबिका दत्त व्यास, माधव प्रसाद मिश्र, बदरी नारायण चौधरी, जगमोहन सिंह, गोविंद नारायण मिश्र और राधाचरण गोस्वामी आदि प्रमुख हैं। और दूसरा आता है द्विवेदी युग। दुबे इस युग में जो प्रभावी निबंध लेखक और संपादक के रूप में हमारे सामने आए, वे आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। सरस्वती पत्रिका के संपादन के साथ मेघदूत और कवि और कविता जैसे विचारात्मक निबंध इनके उल्लेखनीय हैं। अन्य प्रमुख निबंधकारों में पंडित गोविंद नारायण मिश्र, ये कवि भी थे, चित्रकार भी थे।
और श्याम सुंदर दास, श्याम सुंदर दास जो है समाज और साहित्य और भारतीय साहित्य के चिंतन में बहुत ही अग्रणी थे। पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी सुप्रसिद्ध कथाकार और निबंधकार, इनकी कहानी आपने पढ़ी होंगी। उसने कहा था, उसने कहा था कहानी विश्व प्रसिद्ध है। ऐसे अध्यापक पूर्ण सिंह, सच्ची वीरता, आचरण की सभ्यता, मजदूरी और प्रेम जैसे निबंध लिख करके कीर्तिमान स्थापित किया। पंडित पद्म सिंह शर्मा, पंडित जग, जगन्नाथ चतुर्वेदी के नाम उल्लेखनीय हैं। अब आता है शुक्ल युग। शुक्ल युग के जो प्रवर्तक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भावों, मनोविकारों से संबंधित और आलोचनात्मक निबंधों को हमारे सामने रखा। जैसे लोभ और प्रीति है, लज्जा और ग्लानि है, श्रद्धा है, भक्ति है, उत्साह है, ये सारे निबंध जो हैं उत्कृष्ट माने गए हैं। आलोचनात्मक निबंधों में इन्होंने साधारणीकरण और व्यक्ति वैचित्र्यवाद, कविता क्या है, काव्य में लोक मंगल की साधना अवस्था आदि प्रमुख हैं। चिंतामणि इनका निबंध संकलन है जो हिंदी साहित्य में बहुत ही प्रतिष्ठित है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही हिंदी साहित्य का इतिहास पहली बार लिखकर सभी इतिहासकारों के लिए, साहित्यकारों के लिए और रचनाकारों के लिए मार्ग प्रशस्त किया। इस युग के निबंधकारों में पीताम्बर दास बड़थ्वाल, जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद जहां एक और महाकवि थे, कामायनी जैसा ग्रंथ लिखने वाले और चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी जैसे नाटक देने वाले, कंकाल जैसा उपन्यास लिखने वाले, क्योंकि जयशंकर प्रसाद बहुमुखी प्रतिभा संपन्न रचनाकार थे। इन्होंने काव्य कला तथा अन्य निबंध ग्रंथ लिख करके कीर्तिमान स्थापित किया। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, गुलाब राय और धीरेन्द्र वर्मा, वासुदेव शरण अग्रवाल, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और माखनलाल चतुर्वेदी जैसे लेखकों का नाम इस युग में आदर के साथ लिया जाता है। अब आता है बच्चों आधुनिक युग। आधुनिक युग जो है विषय वैविध्य की दृष्टि से इस युग में विविधता दिखाई देती है। Acharya doctor Hazari Prasad Dwivedi, doctor Nagendra, doctor Gulab Rai, doctor Ramvilas Sharma, doctor Ram Kumar Verma, doctor Vidya Niwas Mishra, doctor Kubernath Rai, doctor Shriram Parihar, Girish Pankaj, Viveki Rai और हरिशंकर परसाई जैसे निबंधकारों ने इस युग को उत्कृष्ट साहित्य प्रदान किया है और आज भी अनेक रचनाकार उत्कृष्ट साहित्य हमें दे रहे हैं। आज का हिंदी निबंध साहित्य क्रमशः विकास की ओर बढ़ते हुए आज विशेष समृद्ध स्थिति में दिखाई देता है। अब आपने देखा कि जिस प्रकार भारतेंदु युग के निबंधों में एक मस्ती और भावात्मक विशेषता पाई जाती है तथा द्विवेदी युगीन निबंधों में एक सृजनात्मकता, ज्ञानवर्धक एवं उपदेशात्मकता का पुट है, उसी प्रकार आज जो निबंध लिखा जा रहा है, वर्तमान जो निबंध हैं, प्रमुखतः आलोचनात्मक और चिंतन प्रधान हैं, विचार प्रधान हैं। वैचारिकता के साथ लालित्य का समावेश आज के निबंधों की बहुत बड़ी विशेषता है। निबंध साहित्य क्रमशः लोकप्रिय होता जा रहा है, यही उसके भविष्य के लिए शुभ लक्षण है। अब चलिए बच्चों, देखते हैं निबंधों का शिल्प विधान। वास्तव में शिल्प विधान निबंध लिखने की जो रचना प्रक्रिया है, निबंध लेखन की जो प्रक्रिया है, उस पर हम लोग चर्चा करते हैं। अच्छे प्रभावशाली निबंध लेखन के लिए निबंध के शिल्प विधान का विशेष ध्यान रखना जरूरी रहता है। तो इसमें पहली चीज़ होती है भूमिका। जैसे आप लोग निबंध लिखते हैं, आपकी परीक्षाओं में निबंध पूछे जाते हैं, बड़ी-बड़ी प्रतियोगिताओं में निबंध पूछे जाते हैं, तो आखिर निबंध लिखने की प्रक्रिया क्या है? तो पहली चीज़ है भूमिका। निबंध की भूमिका में सर्वप्रथम अपने दृष्टिकोण को व्यक्त करना चाहिए। सर्वप्रथम जो प्रतिपाद्य विषय है उसका परिचय प्रस्तुत किया जाना चाहिए और बीच में आती है व्याख्या। व्याख्या निबंध का मुख्य भाग होती है। इस भाग में विषय पर समुचित रूप से प्रकाश डालते हुए उसका सांगोपांग विश्लेषण किया जाता है। विषय को छोटे-छोटे खंडों में बांटकर उनका अलग-अलग विश्लेषण करना होता है, किंतु इनके बीच संबंध विच्छेद न हो, एक समरसता बनी रहे, एक प्रवाह बना रहे, इन बातों के मध्य सिलसिला बना रहे, अन्यथा वो जो है विखंडित सा लगेगा।
और तीसरा है निष्कर्ष, जिसे आप उपसंहार कहते हैं। यह निबंध का वह भाग माना जाता है कि निबंध की भूमिका एवं व्याख्या में की गई बातों का सारांश बहुत ही सुंदर, सटीक और संक्षेप में लिखना होता है। निष्कर्ष से ही निबंध का सार जो है परिलक्षित होता है कि निबंध कितना प्रभावी है। निबंधकार अपनी रुचि के अनुसार समाप्ति वाक्य लिख सकता है, किंतु प्रत्येक दशा में यह ध्यान रखना चाहिए कि निष्कर्ष ऐसा हो कि निबंध का जो सौंदर्य है, सरलता, स्पष्टता बनी रहे। भूमिका और व्याख्या में कही गई बातों का खंडन नहीं होना चाहिए, बल्कि उसकी पुष्टि होनी चाहिए। तो जो उपसंहार है, निष्कर्ष है, उसका प्रभावी होना परमावश्यक है, क्योंकि यह निबंध के सच्चे उद्देश्य की पूर्ति करने वाला होता है। इसी में निबंध का जो प्रतिपाद्य है वो निहित रहता है। अब आइए कुछ निबंधों के संबंध में देखें कि किस तरह के निबंध आपको लिखने होते हैं। जैसे त्योहारों से संबंधित निबंध। अब आपके जितने त्योहार हैं, होली है, दुर्गा पूजा है, रक्षाबंधन है, जन्माष्टमी है, दशहरा, दिवाली, ईद, क्रिसमस, रामनवमी, कभी-कभी इस तरह के निबंध आपको लिखने होते हैं जो त्योहारों से संबंधित होते हैं। दूसरा है राष्ट्रीय पर्व, राष्ट्रीय त्योहार, जैसे 15 अगस्त है, गणतंत्र दिवस है, और जैसे गांधी जयंती है, बाल दिवस है, शिक्षक दिवस है। इस तरह से माने जो हमारे राष्ट्रीय और शैक्षिक पर्व हैं, इन पर भी निबंध हम लिखते हैं।